हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं ravishankar मस्करे आप सभी का अपने इस wardiwala चैनल पर एक मध्य प्रदेश पुलिस से संबंधित लेटेस्ट न्यूज़ लेकर स्वागत करता हूं। अब न्यूज़ थोड़ा सा मैं क्या है पढ़ करके सुना देता हूं आप सभी को। इससे पहले कि यदि आप मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो देखने के बाद में लाइक शेयर भी कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख रहे होंगे, मैं थोड़ा पढ़ करके सुना देता हूँ आपको, एक मिनट। High court ने सरकार से कहा है कि ऐसा कोई सर्कुलर जारी नहीं हुआ है, यदि सर्कुलर जारी हुआ है तो आप पेश करें। High court ने किससे मांग करी है? सरकार से करी है। सरकार से मांग करी है, इसका मतलब ईएसबी से मांग करी है, ठीक है। ओबीसी के चलते भर्तियों में तेरह प्रतिशत होल्ड, ठीक है। यहाँ पर क्या है, ओबीसी के चलते भर्तियों में तेरह प्रतिशत होल्ड पद करने का आदेश हमने नहीं दिया है, ऐसा किसने कहा? High court ने कहा है, ठीक है। मैं इसको पढ़ करके सुना देता हूँ। ओबीसी आरक्षण के विवाद के कारण राज्य सरकार भर्तियों में, एक मिनट, राज्य सरकार भर्तियों में लगातार जो तेरह प्रतिशत पदों पर नियुक्तियां होल्ड कर रही है, उसको लेकर High court की जबलपुर बेंच ने महत्वपूर्ण टिप्पणी की है। High court ने कहा है कि उसने भर्तियों में तेरह प्रतिशत पद होल्ड करने का कोई आदेश नहीं दिया है। आदेश उन्होंने दिया था पीएससी के पदों को होल्ड करने का, ना कि एमपी पुलिस का, mp patwari का, जे वो आबकारी का, इनका जो है सब सत्ताईस परसेंट में भर्ती हो चुकी। अभी पटवारी में भी जो ज्वाइनिंग ले रहे हैं बच्चे अभी दो चार दिन में, तो सत्ताईस परसेंट आरक्षण के साथ में ले रहे हैं, ठीक है। अगला, High court में ओबीसी के प्रकरणों की शुक्रवार को सुनवाई हुई, आज ही शुक्रवार है। इस दौरान शिक्षक भर्ती और सब इंजीनियर से जुड़े मामले में याचिकाकर्ताओं ने कहा कि पद होल्ड होने के कारण नियुक्ति नहीं हो रही है। बताया गया कि कोर्ट के अंतरिम आदेश के तहत ये पद होल्ड किए गए हैं। और यहाँ पर लिखा है कि होल्ड किए गए हैं, एक मिनट, पेन भी नहीं पकड़ में आता कभी कभी, होल्ड किए गए हैं। इस पर कोर्ट ने यह स्पष्ट किया है कि न्यायालय ने ऐसा कोई अंतरिम आदेश नहीं दिया है। तर्क दिया गया था कि सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा इस संबंध में परिपत्र जारी किया गया है। इस पर कोर्ट ने परिपत्र पेश करने के आदेश दिए। कोर्ट से यह भी कहा गया है कि महाधिवक्ता के सुझाव के चलते यह व्यवस्था दी गई थी कि इस पर कोर्ट ने कहा कि महाधिवक्ता के सुझाव का परीक्षण नहीं किया जा सकता, यदि सरकार का कोई आदेश है तो वह प्रस्तुत किया जाए, ठीक है। सामान्य क्या है, तेरह परसेंट होल्ड लगाने का जो है महाधिवक्ता ने सुझाव दिया था, आदेश नहीं किया था, ठीक है। सरकार का जब तक आदेश नहीं होगा तब तक तेरह प्रतिशत पदों पर होल्ड नहीं लगाया जा सकता है। इस बात को आप समझ लीजिए अच्छे से, ठीक है। यहाँ पर लिखा है कि अभी आरक्षण की सीमा जो है, अभी आरक्षण की सीमा पचास प्रतिशत से अधिक है, इसीलिए पद होल्ड है। इसमें एससी कैटेगरी को सोलह, एसटी को बीस, ईडब्ल्यूएस को दस और बाद में ओबीसी आरक्षण चौदह से सत्ताईस कर दिया गया। मतलब आरक्षण की सीमा टोटल तिहत्तर प्रतिशत हो गई है। अब मैं आपको थोड़ी देर में बताता हूँ एक बात। इस पर कोर्ट ने बढ़े हुए आरक्षण पर रोक लगा रखी है। ऐसे में जीडीए मतलब सामान्य प्रशासन विभाग ने सतासी तेरह तेरह का फार्मूला निकाला। ये High court ने नहीं निकाला है, किसने निकाला? सामान्य प्रशासन विभाग ने निकाला। यानी कुल पदों में से सतासी प्रतिशत को मुख्य भाग मानकर रिजल्ट घोषित कर नियुक्ति की जाए। इससे बढ़िया तो भाई ओबीसी को चौदह परसेंट में ही खुश रहना चाहिए मेरे हिसाब से। भाई जब इतने पद होल्ड होंगे तो बच्चे किसके जा रहे हैं, मरना है। इसका मतलब मैं ये कह रहा हूँ कि आप इस बात को ध्यान रखिए, जैसे कि सोलह परसेंट एस टी कैटेगरी वाले ले गए, कोई बात नहीं, ठीक है। बीस परसेंट, बीस परसेंट एस टी कैटेगरी वाले ले गए, सोलह परसेंट एस सी कैटेगरी वाले ले गए, दस परसेंट ई डब्ल्यू एस को चला गया, चौदह परसेंट ओ बी सी को आ गया। मान मान के चलो अभी मैं चौदह परसेंट की बात कर रहा हूँ, चौदह से बढ़ा करके सत्ताईस कर दिया है। तो इस प्रकार मिला करके बीस और दस तीस और ये चौदह और सोलह, ठीक है, ये हो गया बीस, मतलब तीस और बीस टोटल पचास परसेंट का आरक्षण यहाँ पर मिल गया। अब पचास परसेंट का आरक्षण मिल गया, इसके बाद बचा हुआ है आपका पचास परसेंट। तो इस पचास परसेंट को बढ़ा करके यदि तिहत्तर कर देती है सरकार या High court, तो उसमें क्या होगा, बचेंगे केवल कितने पोस्ट, मतलब कितने प्रतिशत, टोटल बचेंगे सत्ताईस प्रतिशत, ठीक है। अब इस सत्ताईस प्रतिशत के लिए कौन कौन जाएगा, ध्यान रखना, इसी में एस टी भी जाएगा, इसी में एस सी भी जाएगा यदि ज़्यादा नंबर है तो, इसी में ओबीसी भी जाएगा, इसी में ईडब्ल्यूएस भी जाएगा अगर ज़्यादा नंबर है। तो इसी हिसाब से उन्होंने विचार लगाया कि मात्र सत्ताईस परसेंट पद बचे हुए हैं, सत्ताईस परसेंट पद है जनरल की, और उसमें भी सभी कैटेगरी के लोग टूट पड़ेंगे, इसीलिए जो है इसको पचास परसेंट से ज़्यादा नहीं किया जा सकता, ये कोर्ट का मानना है, ठीक है। और बीच में फार्मूला निकाल दिया, फंसा करके एक ऐसा रख रहा है कि सतासी परसेंट ही जारी करो, इससे बढ़िया तो सौ परसेंट पूरा रिजल्ट जारी हो जाता, ओबीसी आरक्षण का झंझट ही खत्म हो जाता, चौदह परसेंट के हिसाब से रिजल्ट आ जाता, तो आपके लिए और फायदे वाली बात थी कि जिसके ज़्यादा ज़्यादा नंबर है वो जनरल कैटेगरी की सीट क्वालिफाइड करके आ जाते और बाकी लड़कों को बाकी सीटें मिल जाती, जो भी होता। लेकिन इसमें तो और ज़्यादा नुकसान हो जाएगा, क्योंकि आपकी जो वैकेंसी आई है वो सात हज़ार नब्बे वैकेंसी आई है। कितनी वैकेंसी है, सात हज़ार नब्बे वैकेंसी है, पूरी पर भर्ती होती अगर से होल्ड नहीं लगता तो। लेकिन अब क्या होगा, अब ये पूरे पर भर्ती नहीं होगी, बल्कि आपकी एक हज़ार के समथिंग पद यहाँ पर नहीं भरे जाएंगे। तो इससे नुकसान किसको है, आपको नुकसान है। तो अब देखते हैं रिजल्ट क्या होता है। तो इस आधार पर मुझे ही लग रहा है कि रिजल्ट थोड़ा सा रुका हुआ है। अब जैसे ही रिजल्ट आप सब तेरह परसेंट होल्ड करके दे दे या हंड्रेड परसेंट या एक सौ तेरह परसेंट दे दे, उसी का इंतजार हम कर रहे हैं। देखते हैं रिजल्ट आने के बाद फिर मैं आपसे अगली वीडियो में जरूर बात करूंगा। चलिए धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। आज के लिए आप सभी का दिन शुभ हो।